गुद्मार्ट इस्प्रेंट्स आज ये कईतल है लंक्षमन मुच्छा और आप मिला इसका कुछ भाग सेस्पचा था उसकी व्यार्थिया में प्रस्तुत करना हूं भाग आपका सेस्पचा है प्रभुप्र लाफिल इसे चाहता लिया देखा तो इस भाग में बताया है कि हनुमान जी जो बावस नहीं आए है उससे प्रभु स्री राम बहुत परेशान है और वो बिलाद करती है और इसी वक्त जो है अनुमान जी बावस प्रस्तुत हो जाते हैं तो जो सोग का जो महाल जो बना हुआ भया साहसो प्रिता की महाल में मदद जाता है तो प्रभु प्रलाः सुन कान विकल धैवानर निकर आई गए उनुमान जिम कर नाम है वीर रस्त ये सोठा चंद है और इस चंद में तो इसी दाफ्दी ने इसपस्ट पिया है कि प्रभु प्रलाः सुन कान प्रभु के श्री रा सुन करके विकल धैवानर निकर निकर मानी समून जो राम की सेना में वानर थे वे श्री राम के विनाद को सुन कर बहुत परेशान हो रहे थे आए गयो अनुमान इसी बद इसी समय अनुमान जी संजीवनी बूदी लेकर आए जीव करोना में वीर रस जिस प्रकार से करोना की जगह वीर रस ने लेगी हो यानि जो अब तर करोना का सुर्पार महाल बना गुए था वहाया महाल साहस और वीरता में बदल गया हरे राम भेट्यों हनुमाना हरे कमीस हर्शित होकर के रामी स्री राम ने भेट्यों कीस गले लगा दिया हनुमान के सनुमान को जो स्री राम ने रसित होकर पिरसन होकर के हनुमान के रति क्रत्यक्यता वेट्शिया रथा उन्होंने कहा कि आप ने हम पर बहुत एहसान किया है तुरत बैद इतल्गी उपाई गया था उस बैद ने उपाई बताया और उपाई बताने के तुरत बैद इतल्गी उपाई गया उनने संजीती मूंटीप को लिया और उसको लक्ष्मन को पिला आ। उठ बेटे लक्ष्मन है रिसाई उस मूंटी पिएगर के लक्ष्मन जो मू crunchy तवस्ता में पढ़े थे आप prishanth करके उठ बेटे हिर्दे लाए प्रगु भेटव राथा प्रभु राम ने लक्षमण को अपने गले से लगा दिया, उनको अपने हिटाय से लगाता है, उनसे मिलने लगे, हर खे सकत भालु का प्रभु राता है, और जो खालु और बालर जो की सेना थी वे सब इस दरस को देख करके अतियंत्व हर्षित होने लगे। कभि कुन बैद तहा पहुचावा, कभि कुन यहां पर कभि कमिस मैसे बंदर के लिया आता है, लेकि हैं हनुमाल जी के लिया आया है, क्योंकि हनुमाल जी ही सुसेन बैद को दंदा से लाइके और फिर बैद उसको पहुचाने जाती है, कुन बैद साların के विंग से मुद्ध को अनुवान ली ने वहीं पहुंचा दिया पिरकार से उनको वह से यह घहां == उसी परकार वहां पहुंचांक दिया यह ब्रतांत धसानन सुनियों, धसानन रावड, यह ब्रतांत की लक्षिमर्ण, की मुच्छा अब खीप हो गई हैं, आपो मुच्छी तबस्ता से जेतना वस्ता में आ यह ब्रतांत धसानन सुनियों, ज़र रावड ने यह प्रतां यह समाचा सुना तो अतिविसाद पुल्पुन स्रद्रियू तो अतिविसाद परिशाद होना दुखी होना तो रावड अतियंत दुखी हुआ और वो अपने सिर्फ को धुनने लगा परिशाद लगा ब्याव कुम्वकरन कहियावा बहुत बने सांद का और उसके सोचा अब कौम सा उपजाद है कि हम रावड पी सेना से लड़ाई लड़ सके उन पर विजयव रख कर सके तो उसके दिमाग में आया उसका हम्याव कुम्वकरन है बहुत बसानी है उसकी सहाज़्यता लेनी चाहि तो ब्याकु कुम्वकरन कहियावा परिशान उपर रावण कुम्वकरन के पास गया और विवद ही जतन करता ही जगावा उस समय कुम्वकरन सो रहा था अन्य पिरकार से उसको जगाया क्योंकि वह जो है बहुत गहरी नित में सोता था तो ब्यवद ही जतन करता ही जगावा और जाना निस्चर देखो कैसा निस्चर निस ध्याकु करन के लियाद है कि वह उम्वकरन जा गया और जब वो खड़ा हुआ तो मानुह काल दे रहा था वैसा ऐसा लगा मानुह साफ्छात में म्रत्यू शरीर धारं करके खड़ी बीड है कुम्वकरन कुछा कुठाई और काहे तम मुखरहे सुठाई कुम्वकरन ने रावड से पूछा कुम्वकरन ने रावड से पूछा तिहे भाई मुझे क्यों डगाया काहे तम मुखरहे सुठाई आप मुखरहा है अर्था आप परेशान क्यों है उदास क्यों है कथा कए सत्यरी अभिमानी उस अभिमानी रावड मेंॵ शारी कथा सुनाती सारी कमानी शुठाई जही प्रकार सिहका करते ज्स प्रकार से उसने Sita के हरण की आता H terror सीथा के अ貫िन समर्ण की सारी और नम्युत से विष्ततर से अपने नहीं पूलुकरान को सुना दिए 90 जिरमारे damit, जीति कार्यों की कहानी के वाद में बावण बच्छर वारे ताथ कपिंसम निश्चर मारे इन बांगों ने अनेग राप्षासों को मार गिरा है सभी राप्षासों को मार डाला है महा महा दूधा समारे जो अपनी सेना में रावण की सेना में बड़े बड़े उत्मा है उनका संधार कर दिया है उनको मौत एक हाट कार दिया है दुर्मुख सुररिप मन्ज आहारी यह वो उनकी नाम है जो राप्षासों को मुने मारा है दुर्मुख और सुररिप और जो बड़े बड़े मनिश्व का आहार करने वाली है भट अतिकाय अकंपन अकंपन नाम का जो अत्यरित विसाल राक्षेस है अपर महोदर आदिक वीरा इक्यार अलाम में महोदर आदिक वीर में परे समर्ष महिसब दिरा यह सब यूत्व में ब्रत पड़े यानि राम की सेना ने बहुत बड़े उत्वां को माजिराय है तो दोहा है आगे यह सुद्ध दसकंधर वचंत तब तुम्भ करल विल्खान जब रावण से इस प्रकार की बात सुनी किस प्रकार की बात सुनी की रावण के सीथा का अनंग कर लिया है रावण रावण का युदु छिट गया है जिसमें रावण के बड़े-बड़े विल्खाओं को रावण की से नहीं गिरा दिया है तो जब ये सारी बाते सुनी सुन दसकंधर वचंत तब उम्भ करन विल्खान तो उम्भ करन विल्खा पूर होने लगा बहुत परिशान होने लगा जड़ दंबा हर्यान सट अब चाहत कल्यान बोले कि तुमने जड़त जनिनी शीता का अपरण किया है और उनका अपरण करने के बाद में आप तुम कल्यान चाहते हो इस प्रिकार से तुम करन में रामा को समझाया ऐसा कहा कि तुम्हें बहुत गलत किया है और इसका तुम्हें परेडाम ही बुगता पड़ेगा तो हमारी कविता जो है यही पर समाप होती है और मैं चलाता हूँ, मैं समझता हूँ कि आपको यह कविता अची तरह से समझ में आई होगी और यही हम अपनी व्याख्या को समाप करता हूँ, जहने बाद हूँ करता हूँ करता हूँ